देश दुनिया साहित्य या समाज, जहाँ होती है हर मुद्दे पर बात। विचार है, विमर्श है, हल है, निष्कर्ष है, हर सवाल का हाजिर है जवाब। जिससे जुड़ा है परंपरा संस्कृति, संप्रति संप्रति।
नमस्कार, मैं हूँ रवि प्रकाश और यह कार्यक्रम है सम्प्रति। आजकल के अखबारों में आ, हर वक्त ऐसी कभी कभार खबरें मिलती रहती हैं जहाँ ये पता चलता है कोई आदमी चलते चलते आ, उसकी डेथ हो गई, किसी को हार्ट अटैक आ गया, आ, कोई इतने डिप्रेशन में है कि उसको डॉक्टर के पास जाना पड़ा मशवरे के लिए और तरह तरह की ऐसी बातें अखबारों में मिलती हैं, हमारी आपस की बातचीत में ऐसी बातों को शामिल किया जाता है। इससे पता चलता है कि कहीं ना कहीं आदमी की ज़िंदगी में कहीं कुछ ऐसी बात हो गई है जिसके कारण लोग परेशान हैं और जब परेशानी की बात आती है तो दिमाग में बात आती है कि आदमी क्यों ना पॉजिटिव रहे, सकारात्मक रह के, पॉजिटिव रह के कैसे अपनी ज़िंदगी को खुशहाल बना सकते हैं और कैसे positivity जो है आपके स्वस्थ रहने में मददगार साबित होती है। कई दफ़ा तो डॉक्टर भी कहते हैं कि अगर आप पॉजिटिव हैं और आपने अपना दिल अपने दोस्तों के सामने खोल दिया है तो शायद आपको अपना दिल डॉक्टर के पास खुलवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ऐसी कई बातें हमारे समाज में चलन में हैं, हमारी बातचीत में शामिल हैं। तो आज के कार्यक्रम में बात करना चाहते हैं positivity पर। Positivity का क्या महत्व है हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में, हमारी सेहत पर क्या असर पड़ता है इस पर, और इस पर बात करने के लिए खास मेहमान को स्टूडियो में बुलाया है। हम स्वागत करते हैं विजय बहादुर साहब का, जो प्रभात खबर अखबार के वाइस प्रेसिडेंट हैं मार्केटिंग डिपार्टमेंट में, लेकिन लगातार लिखते रहते हैं।
नमस्कार रवि
इनका एक कॉलम काफ़ी प्रसिद्ध है बी पॉजिटिव, जो जो कॉलम के नाम से ही आप समझ पाएंगे कि उसका नाम ही है बी पॉजिटिव। तो कैसे पॉजिटिव रहे। इसके अलावा ये फेसबुक पर और दूसरे सोशल मीडिया के दूसरे जो प्लेटफॉर्म्स हैं, यूट्यूब और इंस्टाग्राम वगैरह पर positivity पर वीडियोस बनाकर डालते हैं, जिसके काफ़ी जिसको काफ़ी हिट्स मिलते हैं, कई लोग देखते हैं। विजय जी, आपका स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में।
धन्यवाद रवि जी।
क्या लगता है आपको, क्यों आपने positivity पे इतना काम करना शुरू किया?
रवि जी, मेरा मानना है कि जीवन में जहाँ तक मेरी अपनी समझ है, शायद ही कोई ऐसा इंसान मैंने देखा है जिसको कोई ना कोई परेशानी नहीं है। किसी को अर्थ की चिंता है, किसी को तन की चिंता है, किसी को मन की चिंता है, कोई अपने वर्तमान को लेकर चिंतित है, कोई अपने आने वाले भविष्य को लेकर चिंतित है और कोई अपने गुजरे हुए कल को लेकर चिंतित है। और कुछ नहीं होता है तो इंसान अपनी चिंता को लेकर चिंतित रहता है। <laughs> तो मेरा जो मेरी जो अपनी समझ है कि हर व्यक्ति जीवन में परेशान है, तो परेशानी सबके साथ है, तो उस परेशानी से निकलने का मार्ग क्या है? क्या हम परेशानी के साथ चिंतित रहें, रोते रहें, विचार करते रहें, या उससे निकलने का मार्ग तलाशें? और जब आप उससे निकलने का मार्ग तलाशते हैं तो आपके पास रास्ते क्या होते हैं?
आप रास्ता तलाशते हैं कि कैसे हम इससे उबरें। तो उबरने के क्रम में मेरा, मेरी जो अपनी समझ है कि जो इंसान की जो शारीरिक ताकत है, मतलब तन की जो की जो क्षमता है, उससे पहले उस, उसका जो मानस होता है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसलिए कहा भी जाता है कि मन के जीते जीत है, मन के हारे हार। तो इंसान जब मन से तैयार होता है कि हमें पॉजिटिव रहना है, तो निश्चित तौर पर जब वो अपनी ऊर्जा लगाता है तो अपनी बहुत सारी परेशानियों से वो मुक्ति पा जाता है। तो मुझे लगता है कि positivity इस सेंस में ज़रूरी है कि हम आपस में पॉजिटिव बात करें, पॉजिटिव लिखें, पॉजिटिव करने की कोशिश करें। जब आप इन चीज़ों को करने की कोशिश करेंगे तभी आप सकारात्मक रहकर चीज़ों को कर पाते हैं।
कैसे विषय उठाते हैं आप, कंटेंट कैसे चुनते हैं?
आ, जैसे मेरी, मैं जो, <laughs> जो आम जीवन में मान लीजिए, जैसे मैं अपने रोज़मर्रा के जीवन में जिन लोगों को देखता हूँ, आ, मेरी जो समझ है, मुझे लगता है कि हम बहुत बड़े-बड़े लोगों को देखते हैं, फॉलो करते हैं, जो अपने अपने मतलब क्षेत्र में सक्सेसफुल हैं। उससे ज़्यादा महत्वपूर्ण मुझे लगता है हमारे आसपास के जो लोग हैं वो ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। और जब हम अपने आसपास के लोगों को देखते हैं तो मान लीजिए किसी बच्चे ने मान लीजिए अपने टेंथ के रिजल्ट में बहुत अच्छा किया, ट्वेल्थ में अच्छा किया, या बच्चे ने आईआईटी कर लिया, तो उसके साथ जो इंसान होता है, या मान लीजिए उसके साथ जो उसके साथ जो कलीग होगा, उसका साथ में जो स्टूडेंट होगा, उसके मन में ये विचार आता है कि ये जो आदमी मेरे साथ बैठा हुआ है या मेरे साथ नेक्स्ट डे नेबर जिसको बोलते हैं, अगर ये बेहतर कर सकता है, और चूँकि हम उस व्यक्ति की क्षमता को जानते हैं, तो मन में लगता है कि जब ये व्यक्ति कर सकता है तो मेरे नहीं करने का कोई कारण नहीं है। मान लीजिए हम बहुत बड़े, एक मिनट के लिए मान लीजिए कि हम कला के क्षेत्र में अमिताभ बच्चन को देखते हैं, स्पोर्ट्स में सचिन तेंदुलकर है, लता मंगेशकर है, इस तरह के जो लेजेंडरी लोग हैं, उनके बारे में हम सिर्फ पढ़ते हैं, सुनते हैं और देखते हैं, मतलब। लेकिन जब हम अपने आसपास के जीवन में जिन लोगों को सक्सेसफुल होते हुए देखते हैं तो लगता है कि ये इंसान अगर बेहतर कर रहा है तो हम भी कर सकते हैं। और मेरे टॉपिक का हिस्सा भी वही होता है कि हर इंसान, क्योंकि हर इंसान का जीवन एक कहानी है, हर इंसान के का जीवन अपने आप में कहानी है, उसके सक्सेस का पैरामीटर भी अलग-अलग है। हो सकता है मेरे पैरामीटर में आ, मेरा जो एक बेंचमार्क है उसमें वो सक्सेसफुल मुझे नहीं लगे, लेकिन उसके बेंचमार्क में वो आदमी सफल है, क्योंकि सबको व्यवस्था, सुविधा, अपॉर्चुनिटी अलग-अलग है। तो कोई ज़रूरी नहीं है कि कोई आदमी बहुत ऊपर दिखता है वो ज़्यादा सक्सेसफुल है, क्योंकि हो सकता है कि उसने जो अपनी जो अपनी दूरी तय की हो उसका पायदान आगे हुआ हो, लेकिन एक आदमी जो बहुत नीचे से गया उसके लिए सक्सेस का पैरामीटर अलग है।
तो हर आदमी के का एक संघर्ष है, जीवन है, और मैं इन चीज़ों को देखकर मुझे लगता है मैं सीखने की कोशिश करता हूँ, जो मैं महसूस करता हूँ वही लिखने की कोशिश करता हूँ या बोलने की कोशिश करता हूँ।
जो आपके रील्स लोकप्रिय हो रहे हैं फेसबुक पर और यूट्यूब पे आप डालते हैं, इन रील्स को बनाने का ख्याल, हालाँकि रील्स तो हाल के पिछले दो सालों का चलन है कि ये चलन में आया है, तो इनको बनाने का ख्याल कैसे आया?
<laughs> जी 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 जी
इसके लिए जो सब्जेक्ट होता है वो जो आप लिखते हैं भी पॉजिटिव कॉलम में, उससे कितना अलग या उससे कितना एकरूपता होती है दोनों में?
जी। आज जैसे रवि जी, मैं लिखने का काम बहुत लंबे समय से कर रहा हूँ। मुझे लगता है कि एडिट पन्ने में मुझे लगता है 2000 के आसपास मैं लिखता था।
मतलब बाईस साल पहले से।
हाँ, बाईस साल पहले। और लेटर टू एडिटर लिखने का काम मैं, मुझे लगता है कॉलेज के दिनों में मेरा शौक था। तो आपने शुरू में कहा कि एक कमर्शियल व्यक्ति होते हुए भी जैसे एक प्रोफेशन आपका हो सकता है, लेकिन आपका एक पैशन होता है। तो मेरे लिए लिखना, पढ़ना, बोलना एक पैशन है। तो जैसे मैंने लगभग पाँच छः साल पहले हमारे एक मित्र ने दोबारा मुझे कहा कि आप लिखिए, एक अखबार में एडिटर हैं, तो मैंने उनके उनके कहने पर लिखना शुरू किया तो मुझे आनंद भी आने लगा। तो मैं लंबे समय तक लिखने लगा। किसी मित्र ने मुझे सुझाव दिया कि भाई <laughs> तुम्हारी आवाज़ अच्छी है तो तुम यूट्यूब में या कहीं पर भी बोलने का काम कर सकते हो, तो वो तुमको काम करना चाहिए। लेकिन मैंने जो ऑब्जर्वेशन किया, देखिए आप समय के साथ सीखते हैं और आदमी हमेशा जीवन में सीखता है। और अभी जो लेटेस्ट ट्रेंड है, आप देखिएगा, पहले जो मैं वीडियो शुरू में बनाता था पंद्रह मिनट, बारह मिनट, इस तरह के वीडियो बनाता था, लेकिन अभी किसी के पास उतना समय है नहीं। तो किसी ने मेरे एक, एक मेरा जूनियर था, किसी समय एक आरजे था, उसने कहा कि सर ऐसा है कि <laughs> रील्स का ज़माना है, आज के दिन में सब कुछ सबको इंस्टेंट चाहिए, तो इंस्टेंट चाहिए तो आपको इंस्टेंट बनाना पड़ेगा। समय की रफ्तार के साथ चलेंगे, जो बदलाव उसके साथ चलेंगे, तो निश्चित तौर पे आप उसके साथ अपने को इंटीग्रेट कर सकते हैं। और आप ये समझिए कि हमारे लिखने का, हमारे बोलने का उद्देश्य क्या होता है। मूलतः उद्देश्य यही होता है कि हम जो लिखते हैं, बोलते हैं, एक तो स्वांतः सुखाय, आप जानते हैं कि हर आदमी को लगता है कि भाई मैं जो लिखता हूँ या बोलता हूँ वो लोग उससे पढ़ें। उससे पर एक ये भी होता है कि जब आप लिखते हैं या पढ़ते हैं, बोलते हैं, तो अगर एक आदमी के जीवन में भी उसका छोटा सा भी इम्पैक्ट बनता है ना, तो मुझे लगता है कि आदमी के लिखने का या जो सोचता है उसका एक रिलेवेंस है। और उसके बाद मैंने रील्स बनाना भी शुरू किया और उसमें मैंने एक जो खूबसूरती देखी कि हो सकता है पाँच मिनट के वीडियो में जो आप बनाते हैं वो बोझिल हो जाता है। एक मिनट के वीडियो बनाने में या डेढ़ मिनट इंस्टा में होता है, आपको ज़्यादा तैयारी करनी पड़ती है।
बिल्कुल।
शब्दों का चयन, उसका जो लिरिक्स लिखने का होता है या जो भी आप ओवरऑल पैकेजिंग जो होता है ना, बहुत कॉम्पैक्ट होता है ताकि लोग उसको देखें। तो मुझे लगता है कि अभी मैंने शुरू किया है और मेरे को मज़ा आ रहा है, मैं इतना कर सकता हूँ। <laughs>
आपने ठीक ही कहा कि हर आदमी की ज़िंदगी एक कहानी है, क्योंकि आज के दौर में पोस्ट कोविड जो सिनेरियो बना है तो हम लोग बार बार ये जिसका जिक्र मैं पहले भी कर रहा था कि अचानक से लोग बीमार पड़ जा रहे हैं, कई लोगों की अनफॉर्चुनेट डेथ हो जा रही है। तो पॉजिटिव रह के कैसे आप समाज में भी positivity ला सकते हैं और उसको ठीक रख सकते हैं और अपने परिवार में और ख़ुद को भी ठीक रख सकते हैं? क्या फीलिंग आपकी, आपका इंटरेक्शन डॉक्टर से भी होता होगा कि आप ऐसे क्षेत्र में काम करते हैं जहाँ आप सभी लोगों से मिलते हैं, किस तरह की बातें होती हैं, कितना इम्पैक्ट पड़ता है life पर?
रवि जी, मैं आ, इसके बारे में कोविड की एक घटना है जिसके बारे में मैं आपको, बहुत सच्ची घटना है, हमारे ही परिवार में हमारे एक रिलेटिव थे। मैं छोटी सी घटना में बताऊंगा कि आदमी के positivity का कितना बड़ा असर पड़ता है उसके शरीर पर या उसके मानस पे। कोविड के समय में हमारे एक बुजुर्ग की तबीयत खराब हो गई। मैंने इस पर एक स्टोरी भी लिखी थी। जब उनको मैंने, हम लोगों ने अस्पताल में एडमिट किया तो हम लोगों को पता नहीं था कि वो उनको कोविड है। और उन बुजुर्ग के साथ लगभग मैं एक महीने तक लगातार मैं संपर्क में था। मैं उनके साथ उनका दवा लाना, उनको खाना देना या पहुंचाना, हमारी मिसेस भी साथ में हुआ करती थी। और जब वो बीमार पड़ गए, उनको सांस की कुछ परेशानी हुई, तो हम लोगों ने उनको अस्पताल में एडमिट किया। अस्पताल में जब एडमिट किया तो आ, उनको सोडियम की एक परेशानी थी, तो जिससे एक आदमी को जो होता है मेंटल स्टेटस उसका थोड़ा सा कमज़ोर हो जाता है। तो अस्पताल में हम लोगों ने एडमिट किया, दो दिन तक उनको आईसीयू में रखा। उन दो दिनों तक उनको पता नहीं था कि उनको कोविड है, हम लोगों को भी पता नहीं था कि उनको कोविड है। तीसरे दिन जब उनका कोविड का जो जो टेस्ट आया तो उसमें वो पॉजिटिव निकला। अब पूरे हॉस्पिटल में हड़कंप मच गया। उनको उनका उनको जो ट्रीट करने का तरीका था वो बदल गया। तो अब डॉक्टर भी परेशान हो गया कि भाई अब कोविड पेशेंट है, आपने उनको जनरल वार्ड में रखा हुआ है। तो ये निश्चित निश्चय हुआ कि भाई उनको हम लोग वार्ड में शिफ्ट करेंगे। उनकी स्थिति भी थोड़ी, सोडियम की स्थिति बेहतर हो गई थी। तो मैंने डॉक्टर साहब को कहा कि डॉक्टर साहब, एक आग्रह हमारा आपसे है कि उनको ये आप मत बतलाइएगा कि उनको कोविड है। तो डॉक्टर साहब ने कहा कि आ, आ, ये तो कैसे है? तो हम बोले आप इतना मेरा आग्रह कीजिए, आप ट्रीटमेंट का, हमें मुझे पक्का विश्वास है कि अस्सी बयासी साल की उम्र है, वो बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। उनको हम लोगों ने कोविड वार्ड में शिफ्ट किया। आप बिलीव नहीं करेंगे रवि जी, हम लोग उस कोविड वार्ड में भी आने जाने का क्रम होता था।
उस इंसान को सिर्फ इसलिए वो ठीक हो गया कि उसका मानस जो था वो पॉजिटिव डायरेक्शन में था। उनको तमाम तरह की परेशानियां थी, लेकिन मैंने देखा कि उनके माइंड में ये था कि हमको उस तरह की कोई बीमारी नहीं है। तो एक नॉर्मल एक ट्रीटमेंट की तरह जब उनका ट्रीटमेंट होने लगा तो उनका मानस जो था, उनका जो मेंटल स्टेटस था वो पॉजिटिव था, तो मैंने देखा वो बहुत जल्दी बीमारी से उबर गए। तो आदमी के पॉजिटिव इंटेंट का बहुत फ़र्क पड़ता है उसके जीवन पे, उसके तन पे, उसके मन का। आपने शुरू में ही कहा कि जब डॉक्टर्स किसी को ट्रीट करते हैं तो आप रिसर्च भी कहता है कि जो व्यक्ति मेंटली मजबूत है वो ज़्यादा तेज़ी से रिकवर करता है। ये तो साइंस का एक प्रूवन ट्रुथ है, इसमें तो कुछ बोलने का भी नहीं है। तो इसलिए आदमी के मानस का बहुत बड़ा अंतर है रवि जी इसको लेकर।
अच्छा, जैसे हर आदमी आज का जो खास करके आप मार्केटिंग के क्षेत्र के हैं तो ये सवाल एक लेना चाहते हैं कि आजकल तो बहुत सारे वो होते हैं कि भाई आपका ये असाइनमेंट है, आपका ये टारगेट है, टारगेट बेस्ड नौकरियां हैं। आपने खुद भी काफ़ी शून्य से शुरुआत किया, आप वाइस प्रेसिडेंट हैं, हम लोग शुभकामनाएं देते हैं कि आप और बड़े पोजीशन को होल्ड करिए। लेकिन जो टारगेट बेस्ड नौकरियां हैं, इसकी वजह से आदमी की लाइफ में कितना तनाव होता है, और इसके साथ ही यह भी बताइए, क्योंकि आप उसको मैनेज करते हैं खुद की अपनी ज़िंदगी में भी, कि ये सारा काम करते हो, अपने उसको टारगेट तो अचीव करना ही है क्योंकि दुनिया बहुत फास्ट है, तो ये सब कुछ करते हुए काम के घंटों की चिंता नहीं किए बगैर काम करते हुए भी आदमी कैसे पॉजिटिव रह सकता है और पॉजिटिव अपनी फैमिली को भी रख सकता
देखिए रवि जी, एक तो मैं कहूँगा कि सक्सेसफुल आप किसको मानते हैं?
है जो एक्टिव है।
आ, मेरा जो अपना एक जो मैं जो सोचता हूँ, कोई व्यक्ति प्रोफेशनली बहुत सक्सेसफुल हो गया तो मेरे हिसाब से कोई ज़रूरी नहीं कि वो बहुत सक्सेसफुल भी है। और कोई व्यक्ति मान लीजिए उसका फैमिली लाइफ उसका उसका बहुत बेहतर भी है और प्रोफेशनली वो स्ट्रगल कर रहा है तो भी वो सक्सेसफुल नहीं है। कोई भी व्यक्ति मेरी समझ में जिसका जो पूरा जो जो एक जो एंगल्स होता है वो अगर वो कर्व मतलब जिसको बोलते हैं ना सर्कल बनता है तो वो व्यक्ति सक्सेसफुल है। उसका प्रोफेशनल लाइफ हो सकता है बहुत बेहतर नहीं हो, अच्छा हो, पारिवारिक जीवन उसका बेहतर हो, उसकी जो सामाजिक जो कंट्रीब्यूशन है वो एक बढ़िया हो, तो वो इन टोटलिटी में जो व्यक्ति इन सब चीज़ों को एक बहुत सामंजस्य के साथ मैनेज करता है वो सक्सेसफुल व्यक्ति है। दूसरा आपने जो सवाल किया कि टारगेट को लेके, मेरा जो एक निजी अनुभव है मैं बताना चाहूँगा। मैंने जो अनुभव किया है कि हम टारगेट की के बारे में बात बहुत करते हैं, लेकिन टारगेट कैसे अचीव करेंगे उसको लेकर हमारे पास बेसिकली कोई प्लानिंग होता नहीं है। मैं एकदम बहुत ग्राउंड की बात बता रहा हूँ। आप अगर खासकर मार्केटिंग के किसी व्यक्ति को देखिएगा तो वो दो चीज़ बहुत हमेशा आपको कहता हुआ नजर आएगा कि टारगेट का बहुत प्रेशर है, बहुत दिक्कत है, या फिर कहेगा कि मार्केट बहुत ख़राब है। ये बहुत कॉमन आपने, मैं तो 22 साल से काम कर रहा हूँ, मैंने देखा है कि हर इंसान मार्केटिंग का एक तकिया कलाम वो ये जरूर कहता है, लेकिन उससे अगर आप ये पूछिएगा कि तुम्हारे पास उससे उबरने का वे आउट क्या है, तो वो मतलब उसके पास कोई, कुछ लोगों को छोड़ दीजिए जो सक्सेस अपन आज आगे बढ़ते हैं, उसके पास कोई मॉडल नहीं है। और मॉडल क्या हो सकता है? मेरा मानना है कि जैसे आ, आप ऑफिस जाते हैं, आप हमारे मान लीजिए काम के घंटे आठ हैं, नौ हैं, मेरी जो समझ है कि कोई आदमी आदमी अगर इंसान अपने जो एक काम का जो समय है ना, उसका अगर वो हंड्रेड परसेंट देता है ना, तो उसको अपने बाकी समय में काम को समय देने की ज़रूरत नहीं है।
जी।
प्रॉब्लम क्या है कि हम टारगेट के बारे में बहुत बात करते हैं, लेकिन उससे उबरने के बारे में बात नहीं करते हैं। और दूसरा है कि मन में एक हम, मेरे समझ से एक आदमी का की सोच होनी चाहिए कि हमको ऑप्टिमम देना है। जो चीज़ आपके अख्तियार में नहीं है, कंट्रोल में नहीं है, उस पर बहुत ज़्यादा ऊर्जा खर्च करने से कुछ हासिल होने को नहीं है। हर आदमी को सेल्फ बिलीफ होना चाहिए कि आ, मेरे में ये क्षमता है। ओवर कॉन्फिडेंस अलग चीज़ है, लेकिन सेल्फ बिलीफ एक अलग चीज़ है, अलग चीज़ है।
हाँ, वो अलग चीज़ है जी।
तो सेल्फ बिलीफ ज़रूर होना चाहिए कि मुझमें ये करने की क्षमता है और ये जो काम मैं करता हूँ सबसे बेहतर तरीके से कर सकता हूँ, और अगर मैं नहीं कर सकता हूँ तो ये काम कोई नहीं कर सकता है। टारगेट का भी कुछ मेरे हिसाब से कुछ इसी तरह का है। जैसे हम लोग जब अपने ऑफिसेस में बैठते हैं, आपस में डिस्कशन करते हैं, बहुत बार ऑर्गेनाइजेशंस में सीनियर्स बोलते हैं कि तुम्हारा ये टारगेट है। मैंने कहा कि सर ये जो टारगेट है एज ए होल ऑर्गेनाइजेशन का टारगेट है, और टारगेट डेफिनेटली होना चाहिए, क्योंकि एक लक्ष्य जब होता है तभी हम उसको चेंज करते हैं।
जी।
लेकिन मैं इतना जरूर कर सकता हूँ कि ये टारगेट जो भी बनाया गया है अगर ये रैशनल है तो हम इसको ज़रूर अचीव करेंगे, और अगर ये रैशनल नहीं है तो अगर हम नहीं कर सकते हैं तो कोई नहीं कर सकता है।
क्या बात।
हम अगर नहीं, क्योंकि ये बिलीफ तो देखिए आपको जिस प्रोफेशन में आप हैं वो प्रोफेशन कोई भी हो सकता है। आप अगर बेहतर करना चाहते हैं तो आपके मन में एक कॉन्फिडेंस तो ज़रूर होना चाहिए कि मुझसे बेहतर यहाँ कोई, और आज के समय मेरे समझ से कोई मीडियोकर की जगह नहीं है। जिस भी फील्ड में आप हैं, आप अगर अबव एवरेज हैं या एक्सीलेंस में हैं तभी अपनी जगह बना सकते हैं। अदरवाइज मेरे हिसाब से किसी भी फील्ड में मीडियोकर के लिए बहुत जगह आज के दिन में दिक्कत है मेरे हिसाब से।
ठीक है।
दूसरा जो आपने कहा कि पारिवारिक जीवन के बारे में, जैसे आपने
कैसे पॉजिटिव रह पाता है आदमी इतना बोझ लेकर?
देखिए मैं जैसे आ, मैं आपको बताऊं कि आप कभी भी <laughs> जैसे आप समझिए कि निजी जीवन में आपकी मान लीजिए कोई परेशानी हो गई, सपोज कीजिए घर में सुबह आप दफ्तर निकलने वाले हैं, आपको कोई परेशानी हो गई, आप देख लीजिएगा कि कभी भी आप काम पे फोकस नहीं कर पाते हैं। ये बहुत मैं व्यवहारिक बात बोल रहा हूँ। तो जिस भी इंसान का जो व्यक्तिगत जीवन है, फैमिली life है, जो फ्रेंड सर्कल का life है, अगर वो बेहतर है, जो पर्सनली सक्सेसफुल है वही आदमी प्रोफेशनली भी सक्सेसफुल होगा। और ऐसे बहुत रेयर आदमी मेरे को मिले जिनका निजी जीवन अच्छा नहीं है और प्रोफेशनली सक्सेसफुल है। ऐसे लोग हो सकते हैं लेकिन मुझे कम मिलते हैं। जो मन से जो खुश है ना, वही अपने काम को लेकर एंजॉय कर सकता है और वही अपने काम को हंड्रेड परसेंट दे सकता है। रवि जी।
तो एक और सवाल है कि जैसे आ, क्योंकि आप हर बार सोचते हैं, हालाँकि आपने पहले ही उसको उसका <laughs> उत्तर दे दिया कि आठ घंटा अगर आपने ठीक से काम किया है तो आपको अपने बाकी घंटे में कटौती करने की ज़रूरत नहीं है। फिर भी आ, जो तनाव है, जो एक होता है कि नहीं ठीक है, अब मैंने ये लक्ष्य तय किया था, मेरा ये टारगेट था और अब देखिए ना अब टारगेट अचानक से बढ़ा दिया गया है, ठीक है, रैशनल नहीं भी हो सकता है, तो उस तनाव को कैसे उस तनाव के मैनेजमेंट का क्या तरीका है?
देखिए रवि जी, आ, मेरी जो समझ है कि आप जहाँ पर काम करते हैं, आप देखिए कि आप वहाँ पर आप समय के साथ आगे बढ़ रहे हैं या नहीं बढ़ रहे हैं। आप वहाँ काम करते हैं या और, और कहीं काम कर सकते हैं। जिस जगह आप काम करते हैं, आप समय के साथ वहाँ पर आपकी उन्नति नहीं होती है, आप मतलब प्रोफेशनली आगे नहीं बढ़ते हैं, तो आप समझिए कि कुछ ना कुछ आपके जो आपका जो कैरियर जो है उसमें कुछ ना कुछ गड़बड़ी है। निश्चित तौर पर आप मान लीजिए किसी संस्थान में 22 साल, 25 साल, 20 साल के साथ आप काम कर रहे हैं और आपको लगता है कि मुझमें बहुत काबिलियत है और मेरे साथ न्याय नहीं हो पा रहा है। हर आदमी को लगता है, देखिए कि इंसान की फितरत, उसको लगता है कि मैं बहुत काबिल हूँ, <laughs> मेरे साथ जस्टिस नहीं होता है। ये अपने सोचने का नज़रिया हो सकता है, लेकिन कहीं ना कहीं इससे ही आदमी का एक जो नेगेटिव शुरू हो जाता है कि जब आप फ्रस्ट्रेशन में आने लगते हैं, डिप्रेशन में आने लगते हैं ना, तो कहीं कभी भी आप काम को हंड्रेड परसेंट नहीं दे सकते हैं। तो दो चीज़ें तनाव काम, आप एक तो आप अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए, दूसरा अगर आपको लगता है कि आप उन प्रेशर को मैनेज नहीं कर पा रहे हैं तो निश्चित तौर पर एक समय के बाद आपको प्लान बी के बारे में सोचना चाहिए।
प्लान बी के बारे में सोचना चाहिए,
प्लान बी के बारे में सोचना चाहिए, क्योंकि आप अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं और हंड्रेड परसेंट देने के बाद भी आप अगर हंड्रेड परसेंट जो आपके मन में इच्छा है वो अचीव नहीं कर पा रहे हैं, तो मान के चलिए कि आपके पूरे वर्किंग में, आपके सोचने के नज़रिए में गड़बड़ी है, तो आपको फिर कुछ ना कुछ अलग सोचना पड़ेगा कि ये काम हम कर रहे हैं, इसमें सक्सेस हमको नहीं मिल रहा है, या हम लोगों को सेटिस्फाइड नहीं कर पा रहे हैं, या मेरे काम में से लोग खुश नहीं हैं, तो आपको देखना पड़ेगा कि हम क्या अल्टरनेट कर सकते हैं।
प्लान बी आपको सोचना है।
हाँ, प्लान भी निश्चित तौर पर आपके पास होना चाहिए कि अगर ये सक्सेस नहीं है तो, लेकिन उसका एक कालखंड होना चाहिए। ये नहीं है कि आज हमने शुरू किया और कल पता लगा कि थोड़ा भी फंबलिंग होने लगा तो हम प्लान बी के बारे में सोचने लगे। एक एम्पल ऑफ टाइम आपको देना पड़ेगा अपने काम को लेके कि एक इतना समय हो गया, तीन साल, चार साल, पाँच साल, दो साल, जो आप निर्धारित करते हैं, और उसके बाद जब आपको लगे कि नहीं ये अब ये इसकी मैच्योरिटी का जो लेवल इससे ऊपर कुछ होने को नहीं है, तो निश्चित तौर पर प्लान भी सोचना चाहिए।
आपके ही रील से गुजरते हुए मैं एक दूसरा रील देख देख रहा था, क्योंकि वो जब आप उसको बढ़ाते हैं तो कई सारे रील्स आ जाते हैं। इसमें था कि एक पानी की बॉटल जो है आ, वो हमारे घर के बाहर पंद्रह रुपये मिल जाती है, वही हम जाके अगर किसी फाइव स्टार में जाते हैं तो पचास साठ सत्तर सौ रुपये की मिलती है, और वही बॉटल एयरपोर्ट पे लेते हैं तो सौ रुपये में लेते हैं या उससे ज़्यादा की कीमत पे लेते हैं।
जी।
तो लोग कहते हैं जो आप कहते हैं प्लान बी का कि प्लेटफॉर्म भी कई बार काम करता है कि एक प्लेटफॉर्म वही पानी की बॉटल कहीं पंद्रह रुपये में, कहीं सौ रुपये में या उससे ज़्यादा की कीमत पर बिक रही, क्योंकि प्लेटफॉर्म बदल गया। जगह के बदलने का, प्लेटफॉर्म के बदलने का या प्रोफेशनली अपने आप को चेंज करने का कितना बेनिफिट होता है आदमी के पॉजिटिव रहने में?
देखिए, इसको आप जगह के साथ समझिए, एक ब्रांड क्रिएशन का मामला है। आप कोई पानी मान लीजिए एक फुटपाथ पर लेते हैं, एक उसके बाद एक छोटी सी दुकान पे लेते हैं या किसी मॉल पे लेते हैं या एयरपोर्ट में लेते हैं, इन सभी चीज़ों में आपने एक आ, आपने बताया कि ये जगह है, एक जगह का डिफरेंस है, लेकिन मैं सोचता हूँ कि ये बेसिकली ब्रांड का डिफरेंस है। एयरपोर्ट का अपना एक ब्रांड है, फुटपाथ का अपना ब्रांड है और दुकान का अपना ब्रांड है और मॉल का अपना ब्रांड है। तो ब्रांड एक बहुत बड़ी चीज़ है। बहुत सारी चीज़ें टेंजिबल हैं लेकिन ब्रांड इंटेंजिबल है और उसको बनाने में बरसों बरस लगते हैं। मैंने एक बार कहीं पे लिखा तो पढ़ा भी था मैंने, उसको मैंने एक बार रेफ़र भी किया था कि एक बहुत बड़ी कंपनी ने हिंदुस्तान में ही सिर्फ अपने लोगों को बनाने के लिए डेढ़ सौ करोड़ रुपया उसने खर्च किया। ये आज से पंद्रह बीस साल पहले की बात है। तो उस समय मेरे मन में आया कि डेढ़ सौ करोड़ रुपये कोई व्यक्ति या कोई ब्रांड जो है, कंपनी अपने लोगों को बनाने में खर्च कर सकती है, तो इसका क्या मतलब है? मूलतः वो एक बिलीफ है और आदमी के मानस को सेटिस्फाई करता है कि भाई वो एक लोगो है किसी कंपनी का है, हो सकता है कि प्रोडक्ट जो वो बेच रहा हो वो सेम हो, लेकिन जो उसका कंज्यूमर है उसके मानस को सेटिस्फाई करता है। जैसे मान लीजिए एयरपोर्ट पे कोई पानी लेता है तो वहाँ पे जो लेने वाले लोग हैं एच एन आई किस्म के लोग हैं या एलिट लोग हैं, जो फुटपाथ में ले रहा आम आदमी जो औसत मध्यम दर्जे का आदमी है, तो दोनों के सोचने का नज़रिया अलग है। एक जो व्यक्ति मानिए कि जो फुटपाथ से ले रहा है उसके लिए वो सिर्फ पानी की ज़रूरत है, वो हो सकता है प्रीफर करता है कि मुझे टैप का पानी भी इस्तेमाल कर लूँ, मिल जाए तो मैं पी लूँ। लेकिन जो व्यक्ति मान लीजिए जो एयरपोर्ट में है उसके लिए हाइजीन है, उसके स्टेटस का मामला है और उसके साथ बहुत सारी चीज़ें जुड़ी हुई है, उसके लिए वो सिर्फ वो पानी के लिए पैसा नहीं दे रहा, बेसिकली उस जगह के ब्रांड के साथ साथ अपने ब्रांड के लिए भी वो उतना पैसा खर्च करने को तैयार खर्च करता है।
अपने ब्रांड के लिए भी इन्वेस्ट कर रहा है। चलिए, हमारे कार्यक्रम में सिर्फ एक मिनट का वक्त है, कोई सवाल नहीं है, आप कुछ अगर कहना चाहते हैं हमारे दर्शकों को तो प्लीज़ कहिए।
रवि जी, मैं तो एक पूरा जो पूरे पूरा जो कार्यक्रम है positivity है, तो मैं हमेशा कहता हूँ कि think positive, act positive and be positive. सकारात्मक रहिए, सकारात्मक बात कीजिए और हमेशा सकारात्मक करने की कोशिश कीजिए।
विजय जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे फिर उम्मीद है कि हमारी बातचीत आपको अच्छी लगी होगी और ज़िंदगी में सकारात्मक रह के बहुत सारी चीज़ें हासिल की जा सकती हैं। पॉजिटिव रहिए। तो जैसा विजय जी ने कहा और जैसा आप भी महसूस करते होंगे कि पॉजिटिव रहना आपकी ज़िंदगी को बहुत खूबसूरत बना सकता है। और पॉजिटिव कैसे रहा जाए ये आप तय कर लीजिए और मुझे इस कार्यक्रम को रोकने की इजाज़त दीजिए। अगले सप्ताह आपसे फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।
धन्यवाद रवि जी।